Welcome back viewers, आप देख रहे हैं आपका प्रोग्राम kahani kursi ki में सौरभ आपके साथ, राहुल महाजन जी, हर्षवर्धन त्रिपाठी जी, प्रोफेसर संगीत रागी जी, समीर सौगांवकर साहब मेहमान आपके बने हुए हैं। अब बात अरविंद केजरीवाल जी की। अरविंद केजरीवाल जी को कल CBI ने आ, की कस्टडी में भेज दिया गया है। उनको पांच दिन की, शायद तीन दिन की, तीन दिन की, तीन दिन की, तीन दिन की कस्टडी में निचली अदालत ने भेज दिया।
की कस्टडी में भेजा।
CBI ने उनको इससे पहले गिरफ्तार कर लिया था। अब वो बेल पर निकलने ही वाले थे, ये तो हम सब जानते हैं, पिछले हफ्ते की बात है। बेल उनकी निचली अदालत ने कर दी थी और उसमें बड़ी सख्त टिप्पणियां की गई थी ईडी के लिए, लेकिन बेल हुई, ईडी पहुंची हाई कोर्ट, हाई कोर्ट ने बेल रोक दी। उसके बाद हाई कोर्ट का फैसला आ गया कि भाई जो लोअर कोर्ट ने फैसला दिया वो गलत है, ईडी की बात पूरी नहीं सुनी गई, इसको हम आगे सुनेंगे, लेकिन बेल पर रोक जारी रहेगी। चलिए, फिर arvind kejriwal सुप्रीम कोर्ट जाने वाले थे, सुप्रीम कोर्ट में अर्जी उनकी लग भी गई थी। इतने में CBI आ गई और CBI ने अरविंद केजरीवाल से पहले पूछताछ की, फिर उनको हिरासत में ले लिया। तो अरविंद केजरीवाल के वकीलों ने सुप्रीम कोर्ट से अर्जी भी खींच ली, क्योंकि अब मामला ही बदल गया। अब बेल दोनों दूसरे मामले में गिरफ्तार हो गए थे। फिर रिमांड की बात आई तो अदालत ने उनको रिमांड पे भेज दिया। अब कहां अरविंद केजरीवाल, अगर पिछले हफ्ते जो उनकी जमानत थी और वो हो गई होती, सब कुछ ठीक हुआ होता उनके हिसाब से, तो अभी तक अपने घर में होते आराम से, और अब वो हैं CBI की कस्टडी में। तो अब सुनीता केजरीवाल जी ने आज एक पोस्ट डाला, अभी तक मेरा, अभी तक हमेशा यही प्रार्थना रही है, आपकी स्क्रीन पर है, कि ईश्वर सबको सद्बुद्धि दे, लेकिन अब प्रार्थना रहेगी कि तानाशाह का विनाश हो। और देश में तानाशाह कोई शब्द इस्तेमाल अगर करता है विरोधी दल, वो किसके लिए करता है ये कोई समझने वाली बात है नहीं, नरेंद्र मोदी के लिए कहा जाता है। तो खुलकर लिख रही है, अब प्रार्थना रहेगी कि नरेंद्र मोदी का विनाश हो, यही मतलब है इसका, और कोई मतलब नहीं है, इसमें कोई बीच की लाइन है ही नहीं। तो सुनीता केजरीवाल जी को के मन में इतनी कड़वाहट आना, उनके पति जेल में मैं समझ सकता हूं, लेकिन अब वो भी कुछ कुछ पब्लिक लाइफ में हैं सुनीता केजरीवाल जी भी। भाई चुनाव में तो वो अपनी पार्टी की सारी बैठकों वगैरह में जा रही थी, पार्टी बल्कि बैठकें ले रही थी। आ, लोगों ने यहाँ तक कहना शुरू कर दिया था कि अब पार्टी शायद नहीं चलाएंगी, अरविंद केजरीवाल की इस्तीफा देने की नौबत आएगी तो शायद वो अपनी पत्नी को ही कुर्सी पर बैठाएंगे। तो ये बिल्कुल प्राइवेट पर्सन सुनीता केजरीवाल अब नहीं रह गई हैं, वो अपनी पार्टी के कार्यक्रमों में भी जाती हैं, उन्होंने प्रचार भी किया है पार्टी के लिए। उनका ये कहना कि अब प्रार्थना रहेगी तानाशाह का विनाश हो, इस पर हम लोग बात करेंगे। आज संसद के अंदर भी अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी जो CBI ने की, उस पर प्रदर्शन किया aam aadmi party ने। मैं आपको उसकी तस्वीरें दिखाऊंगा, लेकिन उसमें एक बात ये नजर आई कि aam aadmi party के सांसद अकेले ही नारे लगा रहे थे, कोई और किसी और दल का नेता उनके साथ खड़ा नजर नहीं आ रहा था। इसकी बात भी करेंगे। संजय सिंह की बात आपको मैं सुनवा देता हूं।
देखिए, ये प्रोटेस्ट है अरविंद केजरीवाल जी की गिरफ्तारी के खिलाफ, ये प्रोटेस्ट है तानाशाही के खिलाफ, ये प्रोटेस्ट है लोकतंत्र और संविधान की रक्षा के लिए। आज एक निर्वाचित मुख्यमंत्री को जो तीन बार से प्रचंड बहुमत से जीत रहे हैं, उनको पकड़ के आपने जेल में डाल दिया। तो इसलिए हम लोग भारत के प्रधानमंत्री से कहना चाहते हैं, जांच एजेंसियों का दुरुपयोग बंद कीजिए, और अरविंद केजरीवाल जी को रिहा कीजिए। आपने हमारे मुख्यमंत्री को जेल में डाल दिया, हमारे उप मुख्यमंत्री को जेल में डाल दिया, स्वास्थ्य मंत्री को जेल में डाल दिया। वेस्ट बंगाल, महाराष्ट्र, अलग अलग राज्यों, बिहार में जांच एजेंसियों का दुरुपयोग हो रहा है।
जी, पहले समीर जी आपसे शुरुआत करना चाहता हूं। मैं पहले सुनीता केजरीवाल जी के, के ट्वीट पर बात करना चाहता हूं। आप लोग इजाजत दें तो ये तो आज का है, मैं इससे कल वाला भी पढ़ देता हूं, तो ये दोनों को दोनों पोस्ट आप उनके सीक्वेंस में सुनिएगा। कल उन्होंने किया था पोस्ट, 20 जून अरविंद केजरीवाल को बेल मिली, तुरंत ईडी ने स्टे लगवा लिया, अगले दिन सीबीआई ने अक्यूज बना दिया, आज गिरफ्तार कर लिया। पूरा तंत्र इस कोशिश में है कि बंदा जेल से बाहर ना आ जाए। यह कानून नहीं है, यह तानाशाही है, इमरजेंसी है। और अब आप, आज उन्होंने लिखा है, प्रार्थना रहेगी तानाशाह का विनाश हो।
देखिए, सुनीता केजरीवाल का पहली बार बयान नहीं आया। इसके पहले भी जब 21 मार्च को अरविंद केजरीवाल गिरफ्तार हुए थे, उसके बाद उन्होंने कुर्सी पर बैठकर एक बयान जारी किया था। और अब तो तीन दिन की कस्टडी मिली है, पत्नी को तीस मिनट मिलने की अनुमति है, वकील को तीस मिनट मिलने की अनुमति है, घर का भोजन करने की अनुमति है। तो हमें उम्मीद है कि कल जब सुनीता केजरीवाल आज जाएंगी मिलने तीस मिनट के लिए, तो कोई नया वीडियो केजरीवाल का लेकर आएंगी या केजरीवाल का कोई लेटर लेकर आएगी, केजरीवाल ने दिल्ली की जनता के लिए अपील की है, फिर बैठ के वो पढ़ेंगे कि दिल्ली के केजरी मुख्यमंत्री दिल्ली के लिए कितने चिंतित है, वो किस तरीके से जेल में रहने के बाद ही वो चिंता कर रहे हैं। देखिए, सुनीता केजरीवाल एक पत्नी है तो निश्चित रूप से वो अपने पति को लेकर चिंतित होगी, लेकिन अब जैसे कर्म करोगे वैसे फल तो भुगतना पड़ेगा ना।
हम्म
आप अगर शराब में भ्रष्टाचार करोगे, आप मनीष सिसोदिया का नाम ले लोगे, आप सारा ठिकरा मनीष सिसोदिया पे फोड़ दोगे।
नहीं मना किया केजरीवाल जी ने, ऐसा मैंने
नहीं, केजरीवाल तो मना कर रहे हैं ना, लेकिन सीबीआई ने कहा है कि उन्होंने मनीष सिसोदिया का नाम लिया है। अब ये केजरीवाल को प्रूव करना पड़ेगा मनीष सिसोदिया के सामने कि मैंने आपका नाम नहीं लिया। अगर कल मनीष सिसोदिया केजरीवाल के बारे में बता दे, सब राज खोल दे कि किस तरीके से केजरीवाल का इन्वॉल्वमेंट था, तो केजरीवाल क्या बाहर आ पाएंगे? तो मुझे लगता है कि केजरीवाल मुख्यमंत्री रहे, आबकारी मंत्री मनीष सिसोदिया रहे, तो मनीष सिसोदिया के ऊपर ठीकरा फोड़कर अरविंद केजरीवाल बचना चाहते हैं, मुझे लग रहा है संभव नहीं होगा। और अब जब सीबीआई ने जब इतने लंबे समय के बाद उन्हें गिरफ्तार किया है, सीबीआई लगातार ये जांच कर रही थी और सीबीआई ने कहा है कि गोवा में जो पैसों का इस्तेमाल हुआ है, जिन लोगों ने इसमें दिया है, राघव मगुंटा और रेड्डी और के कविता का जो इसके इन्वॉल्वमेंट है, वो हमने कड़ी जोड़ ली है, क्योंकि पहले हवा में उड़ती हुई पूंजी थी, किसी के हाथ में नहीं थी।
जी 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 ठीक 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 लेकिन
अब हम ये प्रूव करना चाहते हैं। तो मुझे तो मुझे लगता है कि अब केजरीवाल के लिए बहुत आसान नहीं होगा बेल मिलना।
सु, सु, आप आप कंप्लीट कर लीजिए। लेकिन सुनीता केजरीवाल जो कह रही है, मैं बहुत आम शब्द में कहूं ना तो एक किस्म की बद्दुआ है।
तो बद्दुआ कई बार होता है ना। अब कहने को तो अरविंद केजरीवाल को लोग भी तानाशाह कहते हैं, तो क्या पता ये उनकी बद्दुआ जो है उनको पति को ही लग रहा, लग रही हो, मुझे नहीं कहना है। देखिए, जो लोअर कोर्ट ने जो जजमेंट दिया उनका बेल पर, वो एक भद्दा मजाक था, भद्दा मजाक जिसे कहा जा सकता है कि कोई, मुझे लगता है सुप्रीम कोर्ट को इसका संज्ञान लेना चाहिए कि कोई जज उसकी कोई अकाउंटेबिलिटी बनती है या नहीं बनती है? यदि कोई आम ऐसे सिविल सर्वेंट यदि कहा तो उसको टांग दिया जाता। मैं फिर कह रहा हूं, उसको टांग दिया जाता। यह न्यायपालिका का एक भद्दा मजाक है, मैं तो गंदा मजाक है। क्या सिस्टम काम कर रहा था कि वेकेशन बेंच के समय इस प्रकार से उनको दे दिया जाए, डॉक्यूमेंट बिना पढ़े? जज लिख रही हैं कि हम पढ़े नहीं हैं, पढ़ने का वक्त नहीं है, लेकिन हम जजमेंट देंगे।
हम्म।
तो बेल हो जाने का मतलब आप समझ रहे थे क्या था? बेल हो जाने का मतलब है कि एक ढंग से 45 जो पीएमएल एक्ट का, उस पर एक टिप्पणी थी कि भाई प्रथम दृष्टया हमको लगता है कि आदमी निर्दोष है। ये हाईकोर्ट का भी ऑब्जर्वेशन है। तो मुझे लगता है कि सीबीआई ने जो एक खेल था चल रहा था अरविंद केजरीवाल को बाहर निकालने का, उस खेल को ध्वस्त कर दिया है।
अब खेल ध्वस्त किया या खेल कर दिया, मैं नहीं कहना चाहता सर।
नहीं, मुझे लगता है कि जो एक, देखिए, एक बहुत बड़ा इंप्रेशन तो इस सिस्टम में चला गया है, और ये तीन प्रकार, एक सिस्टम में चला गया है, high court is against supreme court से कहीं ना कहीं उनको ज्यादा लीनियंट बिहेवियर मिला है। अब ये परसेप्शन क्या खेल है, क्योंकि उनको मालूम था कि देखिए हम सुप्रीम कोर्ट में जा रहे हैं, हम लोगों ने तो यही मान के चला भाई सुप्रीम कोर्ट में जा रहे हैं तो हमको बेल मिल ही जाएगी, इसकी क्या गारंटी थी भाई? ये इंप्रेशन एक पूरे देश में चला गया है कि सुप्रीम कोर्ट लीनियंट है अरविंद केजरीवाल के बेल के प्रति। हाई कोर्ट का रवैया जो है वो बिल्कुल इससे अलग है, और लोअर कोर्ट में जो वेकेशन बेंच है उसने एक ऐसा फैसला दिया जिस पर फैसले का आधार ही नहीं बनता था, जिसके आधार पर आप उसे बेल दे रहे हैं बिना डॉक्यूमेंट को पढ़े हुए और बिना ईडी को सुने हुए।
ठीक है। हम्म। अब ऑल राइट सर, देखिए इस पर इस पर इस पर राजनीति करने वाले अपनी राजनीति कर सकते हैं कि जब बेल की प्रक्रिया चल रही थी अभी तो उसी वक्त सुप्रीम कोर्ट, हम सुप्रीम कोर्ट जाते उससे पहले ही सीबीआई ने गिरफ्तार कर लिया। हमने भी इसकी टाइमिंग वगैरह पर बात की काफी।
नहीं, उसमें देखना चाहिए कि लोअर कोर्ट ने जब सीबीआई ने उनका रिमांड मांगा तो लोअर कोर्ट ने क्या टिप्पणी की है।
हम्म। क्या कहा?
लोअर कोर्ट ने कहा है सीबीआई के लिए, the timing of the action could have been circumspect, सोची समझी जो है ये एक्शन है। लेकिन उन्होंने ये भी
नहीं, could have been is क्या शब्द है सर?
क्या
नहीं, लेकिन सीबीआई ने भी कहा सर, जो एक, एक लाइन जोड़ देता हूं,
सर, नहीं नहीं अभी मेरे को मेरे को पूरा करना चाहिए, उसके बाद जितनी लाइनें बोलनी है आपको बोलनी, नहीं मेरे को पहले पूरा करना
एक जोड़ देता हूं सर,
बोलने
चाहिए।
कर बोलिए।
तो अगर कोर्ट ने कहा कि ये सोचा समझा है, कोर्ट ने ये भी कहा कि इस वक्त पर जो, जो चीजें रखी गई हैं उस वक्त पर हम इस जो गिरफ्तारी है इसे नकार नहीं सकते हैं, इसे गलत नहीं करार कर सकते हैं, लेकिन सीबीआई अति उत्साह में भी कोई काम ना करे, ये कोर्ट की टिप्पणियां हैं
ओके। हम्म।
सीबीआई ने क्या कहा?
इस उसमें। तो इससे, इससे जो है कहीं ना कहीं ये भी बात लोगों के सामने आती है कि कहीं ये तो नहीं है कि सीबीआई की ये छवि जा रही है कि उसने जानबूझ के, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में हो सकता था, हो सक, मैं ये नहीं कह रहा कि अरविंद केजरीवाल कोई बेगुनाह हैं और अरविंद केजरीवाल बिल्कुल साफ हो सकते हैं, मैं इस पर कोई टिप्पणी नहीं।
नहीं नहीं मैं तो कह रहा हूँ।
मैं ये कह रहा हूं कि ये लग रहा था कि सुप्रीम कोर्ट में हो सकता है इस पर ऐसा कोई फैसला आए जिसके कारण बेल पर हुआ,
सौरभ जी मैं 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 बिल्कुल नहीं
सर छवि की किसको
तो इसलिए
नहीं सौरभ जी सौरभ जी सौरभ जी मैं तो कह रहा हूं, मैं बहुत शॉर्ट कमेंट।
परवाह है? मैं कह रहा हूं छवि की बात कहां आती है इसमें? हाँ, एक शॉर्ट कमेंट सर आप।
सीबीआई ने जो तंत्र काम करता है उस तंत्र के खेल को ध्वस्त किया है और सीबीआई बधाई का पात्र है।
हम्म, सीबीआई ने किया है, सीबीआई से करवाया है।
सीबीआई ने किया है।
ऑलराइट, बोलिए।
नहीं देखिए, जब कोई ये कहता है कि छवि खराब हो जाएगी एजेंसियों की, तो एजेंसी की छवि तो तभी ठीक रह सकती है जब वो कुछ ना करे।
किसी के खिलाफ कुछ ना करे।
कुछ करेगी तो छवि खराब होगी भाई, कोई ना कोई तो कहेगा ही। और हम जब इसको बात करते हैं तो पता नहीं, ठीक है सुनीता जी की पीड़ा जायज है, उनके पति हैं, बेचारे जेल में हैं, और जिस तरह की तस्वीरें आ रही हैं वो बहुत उस तरह से आजकल वही सब होता है। लेकिन हम लोग जब ये बात कर रहे हैं, न्यायालय पर जो भी न्यायालय पर जो साक्ष्य आएंगे उसके आधार पर टिप्पणी की गई क्या, या न्यायालय ने भी सरकमस्टेंशियल टिप्पणी की है? दोनों का फर्क होता है। एक based on facts and evidences होता है और एक होता है कि हमने कुछ देखा, हमें लग रहा है। दोनों का बड़ा फर्क है। और कानूनी भाषा में कहें, सस्टेन वही करेगी जो based on facts and evidences होगा। यही वजह थी कि लोअर कोर्ट की जमानत हाई कोर्ट में स्टे होती है, और सिर्फ स्टे नहीं होती है, जब लोअर कोर्ट के पास भी जाता है तो कहते हैं कि सीबीआई ने जो गिरफ्तार किया है वो ठीक गिरफ्तार किया है, वरना कह देना चाहिए था लोअर कोर्ट को कि आपने ठीक नहीं गिरफ्तार किया है।
बोले राघव चड्ढा कहाँ है, वो भी प्रदर्शन में शामिल है।
तो मुझे लगता है कि इस मामले में जो पूरी डिबेट हटकर अरविंद केजरीवाल पर डिबेट हो रही है, मूल मुद्दा यह है कि घोटाला हुआ है। घोटाले में बहुत से जिसको कहें कि ऐसे लूपहोल्स हैं जो एक दूसरे से जुड़ रहे हैं, कुछ नहीं जुड़ रहे हैं, कुछ रकम मिल गई है उसका ट्रेस आया है, रकम मतलब रकम का ट्रेस, और कुछ का नहीं मिल रहा है, वो काम करके इन एजेंसियों को देना है और वो अपना काम कर रहे हैं।
जरा इसकी, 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 इसके ऊपर जो पार्टियों की पॉलिटिक्स हो रही है एक बार उस पर भी हमको चर्चा करनी चाहिए। आप या फिर जरा तस्वीरें दिखाइए जब संजय सिंह और aam aadmi party के सांसद आज पार्लियामेंट के बाहर विरोध कर रहे थे।
नहीं, एक, एक दर्शक ने
बड़ी दुखद तस्वीर है।
एक बार तस्वीर दिखाइए।
एक दर्शक ने लिख करके भेजा है कि उस प्रदर्शन में राघव चड्ढा फिर गायब हैं।
अच्छा, ये तस्वीर नहीं, वो
अरे
वैसे पूरे उससे राघव चड्ढा गायब है, पूरे इस मामले में बयानों में राघव चड्ढा गायब है।
संजय सिंह वाली तस्वीर लगाइए जिसमें वो, जिसमें वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं। उस प्रोटेस्ट में आप देखेंगे पांच, पांच छह सांसद, पांच ही मुझे तो लगे थे। वो तस्वीर चलाइए स्क्रीन पर प्लीज। संजय सिंह वाली तस्वीर चलाइए, पार्लियामेंट में जो विरोध प्रदर्शन हो रहा था उसमें केवल aam aadmi party के सांसद आपको अकेले दिखाई देंगे। बल्कि संजय सिंह ने ऑन रिकॉर्ड ये कहा था कि मैं इस मुद्दे को पार्लियामेंट में उठाऊंगा और मैं कोशिश करूंगा कि इसमें पूरा विपक्ष मिलकर के अपनी आवाज उठाए। ऐसा कुछ हुआ नहीं, कुछ हुआ नहीं।
कैसे?
वही अकेले बयान दे रहे थे, उन्हीं के आजू बाजू जो उनके साथी हैं वो खड़े हुए थे, कोई और नहीं था। तख्ती भी उन्होंने अकेले चार पांच लोगों ने उठा रखी थी।
देखिए हरभजन सिंह कमेंट्री कर रहे हैं, अब वो छोड़ के आए यहाँ, भाई हर आदमी का अपना होता है ना, उनको कमेंट्री ज्यादा महत्वपूर्ण लगी, वो नहीं आए।
हम्म
स्वाति मालीवाल को आप खुद ही पीए से पिटवा दिया तो वो बेचारी कहाँ आएगी, वो भी नहीं आ सकती।
राघव चड्ढा,
दुखद दूसरा है, राघव चड्ढा तो खैर अद्भुत है भाई, उनका समझ में नहीं आता, कभी वो इतने लंबे चले जाते हैं, अब क्यों नहीं है भाई, आ जाना चाहिए, चश्मा पहन के ही आ जाते। लेकिन दूसरी पार्टियों के लोग कैसे आए?
सात लोग हैं कुल मेहमान।
कांग्रेस ने ही तो सारे एविडेंसेज, सब कुछ, सारी लड़ाई, CBI की शिकायत वो तो कांग्रेस की है।
CBI का, CBI वाला केस तो कांग्रेस पार्टी का की हुआ है।
यानी हम शिकायत करते हैं और हमारी शिकायत पर जब किसी के खिलाफ कार्रवाई हो जाए तो हम जाकर कहें कि नहीं नहीं लोकतंत्र खतरे में पड़ गया, तानाशाह है मोदी, वो अमित शाह फोन कर देता है। हम ये कह सकते हैं क्या? हम ही ने तो शिकायत की है भाई। तो मुझे
तो तो कहा दिल्ली में क्यों एक साथ रैली करने चले गए कांग्रेस वाले?
पहले क्यों किया?
नहीं, गलत किया ना, वो भी गलत किया, उसका परिणाम दिल्ली तो भुगत रही है।
सही बात है। अच्छा देखिए चुनाव में हुआ क्या, कांग्रेस पार्टी और ये इंडिया गठबंधन का हिस्सा aam aadmi party कांग्रेस पार्टी के साथ मिलकर चुनाव लड़ा।
मतलब
किन किन राज्यों में? दिल्ली में चुनाव लड़ा सात सीटें, हरियाणा में चुनाव लड़ा था एक सीट पर, दो सीट पर, एक सीट पर, एक सीट पर
हरियाणा में एक सीट पे कुरुक्षेत्र,
एक सीट
हरियाणा में चुनाव लड़ा, दो सीट पर, दो सीट पर गुजरात में चुनाव लड़ा, असम में चुनाव लड़ा, आ, जी यही था।
आसाम में तीन सीट पे, तीन सीटों पे,
एक भी सीट जो है इन जहां पर अलायंस हुआ, एक भी सीट aam aadmi party नहीं जीती। या तो हारे, अलायंस हारा या कांग्रेस जीती।
पंजाब, पंजाब
पंजाब जैसे में तीन
पंजाब के
में भी बुरी हालत
सीटों पे टिक गई,
अंदर जहां आम आदमी पार्टी को लगता था हम बड़ी, सबसे बड़ी पार्टी बनेंगे, वो भी नहीं हुआ, कांग्रेस पार्टी बन गई सबसे बड़ी
हो गई। पंजाब बुरी स्थिति,
सिर्फ तीन सीटों पे
पार्टी।
पंजाब तीन सीटों पर सिमट गई, जहां अंदाजा था कि कम से कम सात आठ सीटें जीतेगी आम आदमी
आ गई पंजाब में, सिर्फ तीन सीटों पे। तो
तो ये तो फैक्ट है कि इस अलायंस का aam aadmi party और कांग्रेस को कोई फायदा नहीं हुआ।
पार्टी।
भाई जहां सबसे प्रबल संभावना थी कि कुछ मिलता वो दिल्ली था।
नहीं, कांग्रेस को क्यों नहीं हुआ?
नहीं नहीं, दिल्ली में क्या, क्या फायदा हुआ?
अरे राहुल जी लीडर ऑफ अपोजिशन हो गए, कांग्रेस निन्यानवे पहुंच गई, देश भर में मोमेंटम बन गया और
नहीं नहीं पंजाब,
अलायंस की वजह से कौन सी
के
नहीं नहीं नहीं, कांग्रेस पार्टी को फायदा मिला, आम आदमी पार्टी को नहीं
सीट जीत गए,
कांग्रेस को फायदा मिला है।
मिला।
क्या फायदा मिला मुझे बताइए ना
नहीं, भले यहां सीट नहीं जीत पाए, लेकिन कांग्रेस पार्टी को तो फायदा ही मिला है ना।
हाँ,
कांग्रेस पार्टी का मोमेंटम बन गया, 99 पे जो पहुंचे वो देश भर में एक स्थिति बन गई, केजरीवाल की बड़ी भूमिका रही।
सर। मैं मैं केवल आम आदमी मैं केवल aam aadmi party और कांग्रेस के अलायंस की बात कर रहा हूं। क्या फायदा मिला, कहां मिला फायदा बताइए मुझे।
नहीं तो पं, तो पंजाब में तो अलायंस ही नहीं था, तो कैसा फायदा?
मैंने पंजाब को अलग बात किया, मैंने दिल्ली में, हरियाणा में, गुजरात में, बताइए कहां फायदा मिला।
हाँ ठीक बात है, लेकिन दिल्ली और हरियाणा और गुजरात में तो पहले भी नहीं थे, तो हरियाणा में कांग्रेस वहां भी जीत गई, पांच की पांच जीत, पांच जीत गई, केजरीवाल बेचारे फिर वहां
इसमें सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा उम्मीद दिल्ली से थी,
नहीं नहीं, हरियाणा में पांच कांग्रेस जीत गई, केजरीवाल बेचारे वहां भी खुश।
अपने अपने दम पर जीत गई।
अरे कैसे अपने दम पर, आप जहां मोमेंटम होता है वहां उनके साथ चले जाते हैं, और जहां वैसे ये कहते हैं जब अच्छा हो जाए सब राहुल जी ने किया, तो बुरा हो तो बेचारे केजरीवाल के माथे, वैसे ही जेल में है, उनके ऊपर और आप चार तोहमत लगा दीजिए।
भाई कांग्रेस तो खड़ी भी नहीं उनके साथ, मुख्यमंत्री जेल में, वहां उनके साथ खड़ी नहीं हो रही जाकर के।
नहीं उसमें तो देखिए तक
आतिशी जी पानी के मुद्दे पर अनशन कर रही थी, सपा चली गई, टीएमसी चली गई, वहां भी कांग्रेस नहीं गई।
तो वहां तो कांग्रेस के प्रवक्ता कह रहे हैं ना भाई कि मंत्री हो काम करो, धरना क्यों दे रहे हो, जायज तो यही है ना।
हम्म कांग्रेस ने Dump कर दिया है aam aadmi party को।
पूरी तरह से, पूरी तरह से उनको अब विधानसभा चुनाव दिख रहा है, उनको लग रहा है केजरीवाल का ग्राफ नीचे जा रहा है, यही वक्त है कि हम फिर से थोड़ा बहुत बेहतर हो सकते हैं, दिल्ली की लड़ाई लड़ रहे हैं।
समीर जी,
बिल्कुल देखिए <clears throat> जिस तरीके से पंजाब के परिणाम आए कि पंजाब में ये लग रहा था कांग्रेस को कि aam aadmi party में जिस बहुमत से, प्रचंड बहुमत से सरकार में आई है तो हमें यहाँ बहुत मुश्किल होगी, और जिस तरीके से पंजाब में कांग्रेस का प्रदर्शन रहा है और aam aadmi party से तीन सीटों पर समेट गई, जिस आम आदमी पार्टी को लग रहा था कि बिना कांग्रेस के हम वहां पर दस से ज्यादा सीटें जीतेंगे, कांग्रेस को पंजाब के परिणामों ने उत्साह दिया और कांग्रेस को लग रहा है कि अब हमें आम आदमी पार्टी की जरूरत नहीं है। जो हमारा वोट बैंक aam aadmi party के पास चला गया था वो दिल्ली में हमारे पास वापस आ सकता है। अगला विधानसभा चुनाव जो अगले साल होने वाला है, हम अपने दम पर लड़ेंगे, क्योंकि उनके साथ जाने का कांग्रेस को ना aam aadmi party को फायदा मिला है। मुझे लग रहा है कांग्रेस को जो परिणाम मिला है इस बार लोकसभा चुनाव में, उसके बाद कांग्रेस को लग रहा है कि दिल्ली में अपने दम पर तैयारी करो और केजरीवाल अब जेल चले गए, केजरीवाल के ऊपर करप्शन का आरोप लगा है, तो जो लोग केजरीवाल के पास गए थे वो वापस हमारे पास लौट के आएंगे। और दिल्ली का विधानसभा चुनाव भारतीय जनता पार्टी बनाम कांग्रेस, कांग्रेस करना चाहती है। मुझे लग रहा है ये कांग्रेस का एक अच्छा निर्णय है कि वो, वो कांग्रेस के कार्यकर्ता, कांग्रेस की दिल्ली की यूनिट भी यही चाहती थी कि आप aam aadmi party के साथ गठबंधन मत करो। लवली इसी कारण में जो आपके प्रदेश अध्यक्ष थे दिल्ली की पार्टी छोड़कर चले जाते हैं, तो मुझे लग रहा है कांग्रेस ने यह निर्णय ठीक लिया है और अब aam aadmi party को अकेले ही लड़ना पड़ेगा।
देखिए देखिए कांग्रेस पार्टी को बहुत साफ साफ दिख रहा है, हिसाब चुकता करने का उसको लग रहा है कि वक्त आ गया है aam aadmi party से।
किससे?
कांग्रेस पार्टी के पराभव में aam aadmi party की बहुत बड़ी भूमिका है, arvind kejriwal की बहुत बड़ी भूमिका है। और अब जब aam aadmi party गहरे संकट के दौर से, नेतृत्व का गहरा संकट, पार्टी गहरे संकट में है, ऐसी स्थिति में <coughs> आप आज कांग्रेस पार्टी को लग रहा है कि हम पंजाब में भी हमारा एक अभ्युदय हुआ है और यहां भी हमारा वोट परसेंटेज बढ़ा है, तो ऐसी स्थिति में aam aadmi party को यदि कुचल दिया जाता है, aam aadmi party यदि नीचे जाता है, उसकी क्रेडिबिलिटी नीचे जाती है, तो ये कांग्रेस पार्टी के लिए बेनिफिशियल होगा, राजनीतिक तौर पर अच्छा होगा,
हो गया है, बिल्कुल।
वो दिल्ली में तो शुरू हो ही गया है, दिल्ली में तो शुरू हो ही गया है
इसीलिए वो चुप रहे। दिल्ली दिल्ली में आपने प्रदर्शन देखना शुरू होया, aam aadmi party ने भी कहा कि जो हमारा समझौता था वो सिर्फ दिल्ली दिल्ली तक के लिए सीमित था और लोकसभा चुनाव तक के लिए सीमित था, आगे है हम ऐसा नहीं, विधानसभा, उनको भी पता है कि यदि
लोकसभा चुनाव के लिए था। हरियाणा में आप पंजाब में आप अलग ही हो,
आल पंजाब में पहले से अलग हैं, गुजरात में इनको फायदा नहीं हुआ, आसाम में ये थे नहीं, तो ऐसी स्थिति में अब अब देखिए
हरियाणा है, हरियाणा भी अलग ही लड़ेंगे मुझे लगता है।
अलग ही लड़ेंगे, अलग लड़ेंगे,
मुझे लगता है कि आम, अब कांग्रेस पार्टी को लग रहा है कि aam aadmi party से जो फायदा हमको मिलना चाहिए था वैसा मिला नहीं है, और इसलिए ये
और अब केजरीवाल को केजरीवाल को जता दो असलियत में हम क्या सोचते हैं उनके
बिल्कुल।
नहीं, केजरीवाल ने जो दिया था उसका सूद के साथ मूलधन और जिसको कहते हैं ना सूद के साथ लौटाने का वक्त आ गया है, वही राजनीतिक लड़ाई अब लड़
लिए। हाँ, और केजरी केजरीवाल जी को क्या ये लग रहा होगा कि अगर मैं अलग ही रहता इनसे, मतलब तो मेरी एक कम से कम वो जो जिस जो छवि लेकर वो राजनीति में आए थे कि मैं मैं इन सबसे अलग हूं, मेरा इनकी राजनीति से कोई लेना देना नहीं है, वो कम से कम बची रहती।
देखिए, केजरीवाल की पार्टी जो है 22 सीटें लड़ी और 19 जीत, 19 हार गई, है ना, ये बात है।
हम्म
लेकिन दूसरी तरफ ये भी है कि उसने अपना वोट शेयर ढाई गुना कर दिया।
तो हर चीज़ में कोई भी पार्टी जब बढ़ती है तो वो इसी तरह से बढ़ती है, अचानक नहीं कि आए और एकदम छा गए टाइप। और केजरीवाल को तो ये, केजरीवाल की पार्टी को तो ये मतलब अचानक बहुत सारी सक्सेस मिली थी। अब उनको अलग अलग राज्यों में वो जो असली Politics होती है कि भाई हर राज्य में आपको उसके समीकरणों के हिसाब से चुनाव लड़ना पड़ता है, वो दिखाई दे रहा है, वो उनको समझ आ रहा है। तो मुझे लगता है
नहीं, दिल्ली दिल्ली के आने वाले चुनाव में, विधानसभा चुनाव में अब ये क्लियर है कि अकेले सारी पार्टियाँ अलग अलग लड़ेंगी, कांग्रेस आप भी अलग लड़ेगी, तो वो कोई बहुत दूसरे के लिए सद्भावना रख के तो नहीं लड़ा जा सकता।
पहले भी अलग तो पहले भी अलग अलग लड़े थे, ऐसा तो है नहीं कि एक साथ लड़े थे भाई।
उसके लिए एक दूसरे को कोसना पड़ता है ना।
हाँ, तो वो है ही। देखिए, अगर ऐसा तो है नहीं कि कांग्रेस जो है केरल में जो है वो लेफ्ट को नहीं कोसती, कोसती है ना।
हम्म।
और अगर वो तृणमूल के साथ पहले अलायंस की बात हो रही थी और नहीं हो पाया तो वहां पे भी कोस रही थी।
केजरीवाल अब अकेले हो गए, मैं कह रहा हूं
हाँ बिल्कुल, केजरीवाल और जेल से बाहर नहीं आए तो दिल्ली के परिणाम भी उतने अच्छे नहीं होंगे जितने परिणाम पहले अच्छे आए।
देखिए सर, महाराष्ट्र के अंदर 70% जो उनके यूनिट है आम आदमी पार्टी की, वो पूरी कांग्रेस और शिवसेना में चली गई है।
जो लीडरशिप की कमी जो है, लीडरशिप की कमी आम आदमी पार्टी में साफ दिखाई दे रही है।
70% यूनिट महाराष्ट्र के अंदर उनका, उनके जिलाध्यक्ष चले गए, उनके चार मासी चले गए, उनके प्रदेश अध्यक्ष चले गए, उनके वहां के कोषाध्यक्ष चले गए, सब चले गए आम आदमी पार्टी के।
महाराष्ट्र में।
सिर्फ तीस परसेंट लोग बाकी है। गुजरात में उनकी जो यूनिट बनी हुई थी पहले, उसके पास, उनके पास पांच एमएलए आए थे, तीन एमएलए चले गए उनको छोड़कर वहां पर। <coughs> अब आम आदमी पार्टी आसाम की पूरी यूनिट बीजेपी के अंदर चली गई, हेमंत शर्मा के साथ चली गई है।
हम्म।
तो आम आदमी पार्टी का समस्या ये है कि जो यूनिट तैयार हो रही थी वो दूसरी पार्टी के अंदर जा रही है अरविंद केजरीवाल के इस करप्शन के बाद। तो मुझे लग रहा है कि अब बहुत मुश्किल है आम आदमी पार्टी का दूसरे राज्यों में अपने पैरों पर खड़े होना।
पंजाब बड़ी मुश्किल है। बयालीस प्रतिशत मत उनके पास विधानसभा में थे और घटकर 26 प्रतिशत लोकसभा में रह गए। अगर आप पिछले लोकसभा से तुलना करेंगे तब लगेगा कि अरे आठ प्रतिशत से बढ़ गए, लेकिन विधानसभा का चुनाव जो 2022 में हुआ था 42 परसेंट वोट थे। अरविंद जी की पार्टी के पास 26 प्रतिशत रह गया। कितनी तेज गिरावट है उसकी कल्पना कीजिए। और जो आपने सवाल पूछा, मूल बात वही टिकी है। ये अरविंद केजरीवाल भ्रष्टाचार के आरोपों में घिरा हुआ है। ये अरविंद केजरीवाल जिस घर में रहता है उसको पब्लिक शीश महल के नाम से जानती है। ये अरविंद केजरीवाल जिन गाड़ियों के काफिले में चलता है वो देश का हर राजनेता उसी तरह से चलता है। अरविंद केजरीवाल ने कहा था कि हम तो याद आता है नीली वैगन are. ये अरविंद केजरीवाल जो कहता था कि हम किसी तरह की सुख सुविधा नहीं लेंगे, ये अरविंद केजरीवाल जो कहता था कि जैसे ही भ्रष्टाचार हो तुरंत बताइए, हम उसको पहले त्यागपत्र देंगे, उसको बाहर निकालेंगे। ये अरविंद केजरीवाल जो दूसरों के ऊपर फाइल लेकर कहता था कि हम तो ये फलाना भ्रष्टाचारी, धमाका भ्रष्टाचारी, देश के राष्ट्रपति तक के जो फोटो लगाकर उसको क्रॉस कर दिया था जो जंतर मंतर पर हुआ था, वो अरविंद केजरीवाल इतने गंभीर आरोपों में है।
और उनके साथ के लोग कह रहे हैं ना अरविंद जी को परेशान किया जा रहा है, बाकी सब ठीक थे। और लालू जी के साथ आप मंच पर जब हाथ उठाकर खड़े होंगे तो उसका असर पड़ेगा।
वही बात है, वही बात।
मूल बस जवाब इतना ही है,
आपने अपनी
देखिए, पर आप आप
बाकी सब उसके इर्द गिर्द।
आपने अपनी यूएसपी यूएसपी डाइल्यूट कर दी, वो यूएसपी गंवा दिया आपने।
पंजाब की सिर्फ़ बात करें, नहीं नहीं, देखिए आप पंजाब की सिर्फ़ बात करेंगे और फिर दिल्ली की बात नहीं करेंगे तो अलग हो जाएगा।
हम्म, बोलिए।
दिल्ली में जो है आप अगर वोट शेयर देखेंगे तो 10-12 परसेंट वोट शेयर बढ़ गया। तो ऐसे देखिए, अब अलग अलग बातें करेंगे, पंजाब में घट गया, यहाँ पे ये हो गया, तो आपको सबकी बातें करनी पड़ेगी।
अलायंस अलायंस होता है तो वोट
नहीं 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 नहीं
हम्म, इसको जरा
वोट घटता है कि बढ़ता है?
अलायंस के कारण बढ़ा है, ध्यान
समझिए, इसको जरा समझिए, बिल्कुल
अलायंस अलायंस
रखिएगा।
बढ़ा ना,
ये
कोई वजह होगी ना।
अलायंस अलायंस
समझना जरूरी है।
अलायंस के कारण बढ़ा।
के कारण ध्यान रखिएगा,
जब आप कांग्रेस दोनों
हम देखिए
ध्यान रखिएगा,
साथ हैं तो दोनों का कुछ
देखिए रागी जी,
अलायंस के साथ बढ़ा है।
बढ़ेगा,
रागी जी इसी मंच पे हम बात कर रहे थे कि कांग्रेस और आप साथ आएँगे तो आपस में वोट एक साथ जुड़ेगा नहीं,
लेकिन
नहीं नहीं
इसी मंच पे कर रहे थे ना, तो जुड़ा ना,
ना ना हमने तब भी कहा था कि सात की सातों जीतेगी और वो नहीं लाभ होगा, दोनों जुड़ के भी वहीं तक पहुँच रहे हैं।
हमने
वैसे सर मुझे एक इसे इसे
ये
कहा था कि हमने कहा था कि दिल्ली में 50 प्रतिशत से ज्यादा भारतीय जनता पार्टी का रहा है, इसलिए दिल्ली जीतेगी बीजेपी।
ब्रेक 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 लेना है। इस इस बहस को ये ये बहस इतनी लीनियर नहीं है सर। मैं कह रहा हूं इसका कोई इसका कोई फॉर्मूला नहीं है। जब आप अलायंस में लड़ते हैं तो आपको दूसरी पार्टी का वोट भी मिलता है, ये एक, एक पहलू है, लेकिन आप सीट भी कम लड़ते हैं ना, आप सीट भी
बिल्कुल
सीट भी कम, बिल्कुल लड़ते हैं, हाँ, सीट कम
कम लड़ते हैं तो वो बराबर हो जाता है।
नहीं नहीं, लेकिन आप सीट तो चार, आप चार सीटें लड़ रहे हैं ना
लड़ते हैं, पर आप तो जीरो पे थे ना, आपने कोशिश की कि आप बढ़े, बढ़े नहीं,
नहीं नहीं नहीं, लेकिन वोट का परसेंटेज तो आप उसी में निकालेंगे ना जिसमें आप लड़ रहे हैं, या आप सारे में निकालेंगे वोट परसेंट?
सात में से, सात में से चार सीटें।
मैंने कहा बात तो वही वही आ गई ना। अगर वो अगर वो दिल्ली में
नहीं नहीं, आप अलग अलग सीटों पे लगा
लेकिन मैं
सातों की सातों लड़ते अलायंस ना होता।
निकाले ना, मैंने जब बात की तो
भाई
मैंने
अलग अलग सीटों
आप, आप बात समझिए, दो
कहा कि जब आप
पे बात की।
चीजें हैं, दो चीजें हैं। वोट प्रतिशत बढ़ा, उसका रिजल्टेंट क्या हुआ, फाइनल आउटकम क्या हुआ? तो हम पंजाब देखते हैं जहाँ वो सरकार में है, बानवे सीटें हैं, छियालीस, बयालीस से छब्बीस हुए।
हाँ वो ठीक है।
यहाँ मान लीजिए कि वो साथ में आके आठ दस परसेंट बढ़े और एक भी सांसद नहीं बना, इसका मतलब ये कि मुश्किल उनकी गंभीर है।
लेकिन लेकिन ए, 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 एक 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 टिप्पणी जरूर करूँगा,
ऑल राइट, चलिए सर, ब्रेक ब्रेक ब्रेक
फिर अब ये, फिर आप बीजेपी का
बड़ा सूत्र वाक्य की
सर ब्रेक लेना पड़ेगा मुझे प्लीज।
ये दक्षिण में कर लीजिए,
सूत्र वाक्य की तरफ बताऊँगा।
सर एक लाइन जोड़ना
हाँ बहुत शुक्रिया
वोट
थी।
सर।
जब पा, जब
परसेंटेज बढ़ा लेकिन
प्लीज
पार्टी हारती
सीट तो नहीं मिली।
सर प्लीज सर, एक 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 करके।
जब पार्टी हारती है ना तो वोट परसेंटेज में बात करती है, जो पार्टी जीतती है वो सीटों के बारे में बात करती है।
ये बात सही है। एक लाइन बस सर, एक लाइन बस।
देखिए, अरविंद केजरीवाल के कारण मारुति कंपनी को बहुत नुकसान हुआ। जब अरविंद केजरीवाल मुख्यमंत्री बने थे तो नीली वैगन are के बीस हजार रुपए ज्यादा कंपनी लेती थी सर बुकिंग के, नीली, और बहुत बुक हो रही थी।
ये बात।
और अब मारुति कंपनी ने नीली कार बनाना बंद कर दी है।
चल अब वो अब वो जिस गाड़ी पे चलते हैं उसके उसकी बिक्री बढ़ी क्या?
नई नए मॉडल बना रही है आजकल,
सब।
नहीं नहीं, उस पर डिस्काउंट देने लगी।
वो नए मॉडल बना।